नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करने के लिए आए हैं चौखट के बारे में, और चौखट के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, खास करके आयरन चौखट के बारे में होने वाला है, लोहे के चौखट के बारे में होने वाला है। मैं जैसे कि पिछले टॉपिक में मैंने आपको बताया था कि कहाँ पे आपको कौन सा चौखट लगाना चाहिए। चौखट आते हमारे कई तरह के हैं, जैसे कि आयरन का आता है, लोहे का आता है, स्टील का आता है, लकड़ी का आता है और पत्थर का आता है, जैसे ग्रेनाइट का हो गया, सीमेंट का आता है। अब इसमें से हम किस तरह का हमें चौखट कहाँ पे लगाना चाहिए, इसके ऊपर मैंने प्रॉपर डिटेलिंग में वीडियो बनाई है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो फटाफट जाके देखिए, मैं उसका लिंक वीडियो के एंड में और आई बटन में दे दूंगा। इस, उस वीडियो को देखिए ज़रूर, बहुत नॉलेजफुल वीडियो है आप सभी के लिए। अब बात कर लेते हैं कि आज की वीडियो पे चौखट के बारे में, जो आयरन चौखट है। जब भी हम घर बनाते हैं तो उसमें हमारा बजट बहुत ज़्यादा मैटर करता है दोस्तों। तो काफ़ी बार क्या होता है, हम जब घर बनाते बनाते आखिरी स्टेप पे आते हैं तो वहाँ पे बजट बहुत ज़्यादा मैटर करता है, उसमें हम कम खर्चे में एक अच्छे से अच्छा मेटल लगाने की कोशिश करते हैं। तो उसमें से ही आ जाता है हमारा लोहे का door frame. ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है लोहे का door frame, क्योंकि दोस्तों ये थोड़ा सा ना कॉस्ट में थोड़ा सा कम पड़ता है आपके लकड़ी के डोर फ्रेम्स के अकॉर्डिंग, और चाहे और दूसरे ग्रेनाइट का लगा लो उससे भी थोड़ा सा कॉस्ट में कम पड़ता है। सीमेंट का थोड़ा सा आपका सस्ता पड़ता है, लेकिन इन लेकिन आपका जो वुडन है और बाकी जो पत्थर का है लगाओगे तो वो थोड़ा सा महंगा पड़ता है। तो इसी कारण से लोहे का door frame आजकल काफ़ी ज़्यादा चला हुआ है और लोग लगाते भी हैं। और प्लस इसके फ़ायदे क्या हैं लोहे के door frame लगाने के, ये कॉस्ट में सस्ता पड़ता है दोस्तों, प्लस ये लाइट वेट होता है और ये इको फ्रेंडली है, प्लस ये हर एक वेदर के हिसाब से बैंड नहीं होता है। काफ़ी बार लकड़ी के door frame में देखा जाता है कि वो ठंडी आई तो door frame में थोड़ा सा फूल जाता है, इसमें दरवाज़ा लगने में हमारी जो है काफ़ी थोड़ी दिक्कतें आती है। और इसमें दोस्तों सबसे बड़े बेनिफिट जो है वो है टर्माइट का, मतलब कि इसमें दीमक नहीं लगता है। ये इसका सबसे बड़े बेनिफिट्स हैं और इसी इसीलिए बहुत बार लोग इसको प्रीफर करते हैं बहुत जगह पे। लेकिन इसका अब इसके घाटे की ऊपर बात कर लेते हैं, मतलब इसको लगाने का जो घाटा है, हमें क्यों क्या कितना घाटा होता है कि हमें लोहे का door frame लगाने में। दोस्तों जब भी आप लोहे का door frame यूज़ करते हो तो वहाँ पे आपको दिक्कत ये होती है कि जंग की प्रॉब्लम, ये सबसे बड़ा उसका नुकसान है। इसमें जंग लगने का प्रॉब्लम जो है सबसे बड़ा नुकसान है। और दूसरा, लकड़ी के door frame के जैसे आप लगाते हो तो दिखने में काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन लगता है, लेकिन जब लोहे का door frame लगाते हो तो बहुत ही एक उतना अच्छा नहीं लगता है, सोबर कोई भी एक लुक नहीं आता है और एक क्लासी लुक बिल्कुल भी नहीं देता है यहाँ पे लोहे का door frame. लेकिन जंग लगने की प्रॉब्लम इसमें बहुत ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है कि लोग मतलब लोगों को मोटा मोटी 10 से 15 साल के अंदर ये door frame चेंज करवाना पड़ता है। लेकिन कुछ बातों का ध्यान रखें तो आपको ये door frame चेंज करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। सबसे बड़ी बात है, लोहे का door frame जो भी लगाते हैं इसमें ये हाई मेंटेनेंस है।
अगर आप इसमें मेंटेनेंस कंटिन्यू करते रहेंगे तो इसमें आपको ये लंबे से लंबा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर आप मेंटेनेंस पे ध्यान नहीं देते हो लोहे के door frame में, तो ये दोस्तों टाइम के साथ आपका जल्दी जल्दी ख़राब हो जाएगा। इसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जंग की जैसे कि आती है, और ये जंग लगने का प्रॉब्लम आपकी स्टार्ट कहाँ से होती है, इसके जड़ से। आपने door frame को जहाँ भी लगाया, वहाँ पे आपने टाइल के नीचे, फ्लोरिंग के नीचे जो भी इसका हिस्सा गया, उस वहाँ से इसमें जंग लगने की प्रॉब्लम स्टार्ट होती है। फिर धीरे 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 ये ऊपर तक लगना लगते रहता है इसमें जंग, और फिर दिखने में ये काफ़ी भद्दा और काफ़ी गंदा लगता है देखने में। खासकर ये बाथरूम में और ऐसी जगहों पे जहाँ पानी का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, या फ्रंट गेट में अगर आप इन इस door frame को आप यूज़ करते हो तो वहाँ पे आपका अक्सर पानी पड़ता है और इस कारण से वहाँ पे जंग लगने की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा दिखाई पड़ती है और ये डोर फ्रेम्स आपके गंदे दिखने लग जाते हैं और ख़राब लग हो, ख़राब होने चालू हो जाते हैं। काफ़ी बार देखा गया है कि बाथरूमों में अगर आपने डोर लोहे का door frame यूज़ किया है तो वहाँ पे ये गलने लग गया, घिसने लग गया है, गिरने लग गया है टूट टूट के। इन door frame का यूज़ कहाँ कर सकते हो दोस्तों आप? इन door frame को आप यूज़ कर सकते हो या तो आप प्रॉपर बेडरूम में, किचन में, ऐसी जगह पे जहाँ पे आपका पानी का कम से कम यूज़ हो, तभी आपके ये door frame लंबे से लंबे जा सकते हैं। लोहे के door frame में आप बहुत सारे तरह के door frame आ जाते हैं, एंगल के door frame आ जाते हैं आपके, और एक अच्छे से अच्छे मोल्डिंग वाले door frame आ जाते हैं, पाइप का door frame होता है लोहे का, तो इस सारे door frame लोहे के door frame में आ जाते हैं। मगर इनमें सबसे बड़ी दिक्कत जो लोहे के डोर फ्रेम्स में है, जैसे कि मैंने आपको बताया, जंग लगने की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। इन डोर फ्रेम्स को खासकर इन ऐसी जगहों पे बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए जहां हमेशा नमी बनी रहती है। खासकर मैं इसको कहूँगा कि आप ग्राउंड फ्लोर पर थोड़ा सा कम यूज़ करें। अगर आप इसको फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और ऊपर यूज़ करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। प्लस इसमें दोस्तों आपको बेनिफिट्स ये हो जाता है हो जाता है कि काफ़ी ये कॉस्ट में आपको चीप पड़ते हैं, मतलब काफ़ी सस्ते पड़ते हैं, और सस्ते पड़ने के कारण कारण आप इसको बहुत आराम से यूज़ कर सकते हो। तो मेरा कहने का ये है कि अगर आप यूज़ कर रहे हो इसको तो first floor, second floor, third floor में यूज़ कीजिए, ग्राउंड फ्लोर में थोड़ा सा इग्नोर कीजिए। और लेकिन आपका वेदर कंडीशन, आप जहाँ रह रहे हो वहाँ का वेदर कंडीशन पे भी बहुत कुछ डिपेंड करता है। जैसे कि अगर आपका वेदर वेदर कंडीशन थोड़ा सा शुष्क है, मतलब थोड़ा सा नमी वाला रहता है, जहाँ आपके बारिश कंटिन्यू होती है, ये सब कुछ कंटिन्यू बना रहता है, तो ऐसे जगहों पे आप लोहे का door frame थोड़ा सा इग्नोर कीजिए। और आप किसी समुद्र किनारे या फिर कोस्टल एरिया में रहते हैं तो दोस्तों ऐसी जगहों पे भी आप लोहे का door frame ना ही लगाएं तो अच्छा है। अब बाकी दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड करता है, इसके फ़ायदे घाटे बहुत सारे हैं और बहुत सारे लोग इसको प्रीफर करते हैं क्योंकि दोस्तों ये कॉस्ट में कम है। और आजकल जब घर बनाते बनाते हम लास्ट में आते हैं तो वहाँ पे कॉस्ट बहुत ज़्यादा मायने करता है कि हम किस कॉस्ट में आप लगाएं। वहाँ लकड़ी का door frame बहुत बार लोग नहीं कर पाते हैं कि लकड़ी door frame लगाएं, क्योंकि लकड़ी का door frame काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है और इस कारण से लोग लकड़ी का door frame लगाना प्रीफर नहीं करते हैं। और जैसे कि बहुत लोग कहेंगे कि हम लगाते हैं तो वहाँ दीमक की प्रॉब्लम को इग्नोर कैसे करें, तो दीमक की प्रॉब्लम को इग्नोर करने के लिए वहाँ पे आप सागवान की लकड़ी यूज़ कर सकते हैं। सागवान की लकड़ी में एक स्पेशल क्वालिटी होती है जिस कारण से वो जितनी पुरानी होती है उसमें से एक ऑयल निकलता है और वो सागवान की लकड़ी में आपका दीमक जल्दी नहीं लगता है। प्लस इसमें और बेनिफिट्स ये हैं कि आप और कौन से यूज़ कर सकते हो।
door frame जहां पे आपको दीमक की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। ग्रेनाइट का door frame यूज़ कर सकते हो, सीमेंट का door frame यूज़ कर सकते हो। ये सारे डोर फ्रेम्स आप ऐसी जगहों पे यूज़ कर सकते हो जहां पे आपके दीमक लगने की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, क्योंकि दीमक लगने की प्रॉब्लम भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ये मैंने पर्सनली देखा हुआ है, एक जगह पे अपने खुद के घर में देखा हुआ है जहाँ दीमक लगने की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा थी कि एक टाइम पे आकर के लकड़ी के सारे फ्रेम्स निकलवाने पड़े और बाद में वहाँ पे लोहे का door frame यूज़ करना पड़ा। तो अब डिपेंड आपके ऊपर करता है, सस्ता महंगा ये अलग चीज़ है, लेकिन काफ़ी बार लोग अपनी सुविधा देखते हैं उस हिसाब से लगाते हैं। तो ये एक छोटी सी नॉलेज थी, आप इस हिसाब से डिसाइड कर सकते हो कि आपके, आपको अपने घर में कौन सा door frame यूज़ करना चाहिए। मैंने सिर्फ एक छोटी सी नॉलेज दी है, आपको अगर ये वीडियो नॉलेजफुल लगती है तो वीडियो को लाइक करके करके ज़रूर जाएं। और दोस्तों नए हैं तो हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दें। क्या कर रहे हो यार, फटाफट सब्सक्राइब करो। अब वीडियो समाप्त करते हैं, जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो में। ऐसी नॉलेजफुल वीडियो आती रहती है हमारे चैनल पे बहुत सारी, खासकर घर में जुड़ी वीडियो हमारे चैनल पे बहुत सारी आती है। दोस्तों आजकल मैंने एक छोटा सा सेशन और शुरू किया जिसमें एक मैं कुछ वास्तु के टिप्स भी अपने चैनल पे एक से दो वीडियो हफ्ते में जरूर डालता हूँ। चलो दोस्तों जय हिंद जय भारत, जल्दी ही मिलते हैं अगली और नॉलेजफुल वीडियो में। अगर चाहें तो हम हमें आप नीचे लिंक दिए हुए हैं Instagram, टेलीग्राम, Twitter, फेसबुक, इन सभी पे आप फॉलो भी कर सकते हैं। जय हिंद जय भारत।